गाइस दुनिया के हर इंसान के अलग-अलग खाने पीने के शौक होते हैं किसी को कुछ पसंद होता है तो किसी को कुछ और लेकिन फ्रांस के माइकेल लॉटिटो एक ऐसे इंसान थे हैं जो लोहे से बनी चीजों को पनीर की तरह खा जाते थे जिया गाइस क्या गजब के इंसान थे दरसल माइकेल लॉटिटो का नाम उस वक्त चर्चे माया जब उन्होंने साल 1978 में एक हवाई जहास को ही खाना शुरू कर दिया और सिर्फ दो साल में ही उनी सो सी तक वो पूरे प्लेन को ही खा गये हैं एक अनुमान के मुताबिक 1969 से लेकर 1997 तक माइकेल लॉटिटो ने करीब नॉटन यानि के 8,164 किलोड धातू की चीज़े खा ले थी गाइस क्या आप इससे पहले इस फैक्ट के में नहीं थे थे कॉमेंट श्रीक्स में जहूँ बताइए और सब्सक्राइब करना में मिलते के लिए थाक्स वाचिंग